इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा काइनेमेटिक्स का लेक्चर नंबर 14 और circularmotion का पार्ट 5। ऑलरेडी मैं आपको circularmotion की थ्योरी चार पार्ट के अंदर कवर कर चुका हूं। इस circularmotion के पार्ट 5 के अंदर मैं आपको circularmotion पर बेस्ड सभी कॉन्सेप्चुअल और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करना। अब देखो क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि a body is travelling in a circle at a constant speed. It, option A, has a constant velocity, option B is no acceleration, option C has an inward radial acceleration और option D has an outward radial acceleration. ठीक, तो देखो हमसे बोल रहा है कि हमारे पास एक बॉडी है और वो बॉडी circularmotion में मूव कर रही है विद कांस्टेंट स्पीड। किससे? कांस्टेंट स्पीड। स्पीड क्या है? कांस्टेंट। ठीक है, तो कंडीशन कौन सी हो गई? यूनिफॉर्म circularmotion की। ठीक, ये इसका सेंटर ओ और ये बॉडी है जो इसमें मूव कर रही है। ठीक, तो हमसे ऑप्शन अगर आप ध्यान से देखो तो पहला जो ऑप्शन है वो बोल रहा है हैज अ कांस्टेंट वेलोसिटी। ठीक, तो पहले आप मीनिंग देखो वेलोसिटी का मतलब क्या है। आपको मैं ऑलरेडी आपको अपनी थ्योरी के अंदर एक्सप्लेन कर चुका हूं, जैसे मैंने circularmotion की थ्योरी पढ़ाई थी उसमें पूरा का पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चन देख रहे हैं तो कोई बेनिफिट नहीं होगा, चीजें समझ में नहीं आएंगी। सबसे पहले आप चारों के चारों circularmotion के लेक्चर को देखो, उसके बाद इन क्वेश्चंस को देखो। ठीक, तो देखो वेलोसिटी में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि जिसके पास मैग्नीट्यूड हो और जिसके पास क्या हो, डायरेक्शन। और यहां और मैंने डीप आपको एक्सप्लेन किया था कि मैग्नीट्यूड की टर्म को हम स्पीड से रिलेट करेंगे और डायरेक्शन की टर्म को हम वेलोसिटी से रिलेट करेंगे। यानी बात अगर वेलोसिटी की हो रही है तो इट मींस हम उस ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन की बात कर रहे हैं। बात अगर उस ऑब्जेक्ट की स्पीड की हो रही है, इसका मतलब हम उसके मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। ये बात क्लियर है? तो आप देखो ये बॉडी मूव कर रही है सर्कल के अंदर, तो मैंने आपको बताया था अगर यहां से टेंजेंट ड्रॉ करेंगे आप तो ये वेलोसिटी, इस पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी ये, इस पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी ये, इस पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी ये। तो आप देखो हर पॉइंट पर circularmotion में हर पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या हो रही है, चेंज। अगर वेलोसिटी चेंज हो रही है यानी डायरेक्शन चेंज हो रही है, मतलब वेलोसिटी चेंज हो रही है। इसका मतलब क्या है, इसके पास कांस्टेंट वेलोसिटी नहीं होगी, मतलब कांस्टेंट डायरेक्शन नहीं होगी। वेलोसिटी का मतलब क्या है, डायरेक्शन। और वो बोल रहा है पहला ऑप्शन उसने दे रखा है it has a constant velocity, मतलब उसके पास डायरेक्शन कांस्टेंट है, फिक्स है। आप देखो क्या फिक्स है, हर जगह चेंज हो रही है, इसका मतलब पहला ऑप्शन सही नहीं है। दूसरा ऑप्शन उसने दिया है कि इट हैज नो एक्सेलरेशन, इसके पास कोई भी एक्सेलरेशन नहीं होगा। आप खुद सोचो, अगर कोई बॉडी circularmotion में मूव कर रही है तो सेंटर की तरफ एक एक्सेलरेशन लगता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। इसका मतलब उसके पास एक्सेलरेशन भी होता है जो सेंटर की तरफ लगता है। तो इसका मतलब बी ऑप्शन भी गलत है क्योंकि उसके पास एक्सेलरेशन होगा। ऑप्शन सी हमसे बोल रहा है कि इट हैज इनवर्ड एक्सेलरेशन, और ऑप्शन डी हमसे बोल रहा है it has an radial outward acceleration. पहले आप ऑप्शन नंबर डी को देखो, रेडियल आउटवर्ड एक्सेलरेशन का मतलब क्या है? रेडियल आउटवर्ड एक्सेलरेशन यानी बाहर की तरफ, ठीक है, जो एक्सेलरेशन होगा उसको हम पता है क्या बोलते हैं, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। अब मेरी बात आप ध्यान से सुनो, अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है विद कांस्टेंट स्पीड, तो उसके पास जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, जीरो। एटी बोले तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, और उसकी वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो इसका मतलब इसके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी नहीं होगा। तो ऑप्शन कौन सा बचा, सी। और सी ऑप्शन क्या बोल रहा है, it has an inward radial acceleration, यानी अंदर की तरफ क्या लगेगा, एक एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन को हम क्या बोल रहे हैं, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। यानी इनवर्ड एक्सेलरेशन का मतलब क्या है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। इसका मतलब आपका ऑप्शन कौन सा सही है, सी। ठीक, तो ये नोट करो, इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि when a body moves with a constant speed along a circle, यानी कोई बॉडी सर्कल में मूव कर रही है विद कांस्टेंट स्पीड, तो आपसे ऑप्शन दे रहा है कि पहला ऑप्शन है no work is done on it, कोई कार्य नहीं होगा। Option B no acceleration is produced, यहां कोई एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं होगा। और option C no force act on the body, ठीक है, यानी कोई भी बॉडी पर फोर्स नहीं लगेगा जब वो सर्कुलर पाथ में कांस्टेंट स्पीड से मूव करेगी। और option D its velocity remain constant. कि जितने भी मैं आपको सवाल करा रहा हूं, पहला सवाल कराया, ये कराया, इसके बाद और कराऊंगा, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं और circularmotion में से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन navy aa SSR में पूछे जाते हैं, तो ध्यान से देखो इनको। तो हमसे बोल रहा है कि एक बॉडी है और वो सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है विद कांस्टेंट स्पीड, ठीक है, तो ये इसकी रेडियस और इसका सेंटर ओ। तो हमसे पहला जो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन हमें दे रखा है वो है कि यहां कोई कार्य नहीं होगा। इस ऑप्शन को छोड़ते हैं हम, हम दूसरे ऑप्शन में पहुंचते हैं कि no acceleration is produced in the body, क्या इस बॉडी पर कोई एक्सेलरेशन नहीं लगेगा? आप देखो पहली बात, पहली कंडीशन क्या है कि अगर कोई बॉडी circularmotion में मूव कर रही है विद कांस्टेंट स्पीड, तो सबसे बड़ी बात, अगर वो कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रही है तो उस बॉडी पर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा। ये बात क्लियर है। यानी बॉडी के पास दो एक्सेलरेशन होते हैं, एक तो सेंटर की तरफ, एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ये वाला एक्सेलरेशन, ठीक है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। अब देखो कंडीशन क्या है, अगर कोई बॉडी कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रही है तो उसके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा, लेकिन अगर कोई बॉडी circularmotion मूव कर रही है, ये बात तो क्लियर है, उसके पास सेंटर की तरफ एक एक्सेलरेशन होगा एसी, लेकिन उसके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा। तो अगर आप ऑप्शन बी को ध्यान से देखें तो ऑप्शन बी बोल रहा है कि no acceleration is produce in it, यहां कोई भी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं होगा। कैसा आपको दिख रहा है, एक्सेलरेशन तो है यहां, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, तो option B is not correct. अब आप आओ ऑप्शन सी पर, बोल रहा है कि no force act on the body. अब देखो दो टाइप के एक्सेलरेशन होते हैं तो दो टाइप के फोर्स भी होते हैं, एक सेंटर की तरफ लगने वाला फोर्स centripetalforce, एक टेंजेंट की तरफ लगने वाला फोर्स टेंजेंशियल फोर्स। कोई बॉडी अगर कांस्टेंट स्पीड के साथ circularmotion में मूव कर रही है, इसका मतलब उसके पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन क्या है, जीरो। अगर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जीरो है तो टेंजेंशियल फोर्स भी क्या होगा, जीरो। ये बात तो क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन। अगर टेंजेंशियल फोर्स जीरो होगा लेकिन उस बॉडी को circularmotion में मूव कराने के लिए कौन सा फोर्स हेल्प कर रहा है, सेंटर की तरफ लगने वाला force, that is centripetalforce. मतलब यहां एक फोर्स एग्जिस्ट करेगा। इसका मतलब ऑप्शन सी भी सही नहीं है। अब आप आओ लौट के ऑप्शन ए पर। ऑप्शन ए बोल रहा है कि no work is done on it, यहां कोई कार्य नहीं होगा, यानी इस सिस्टम पर कोई कार्य नहीं होगा। अब आप देखो ये वेलोसिटी है, जहां भी आप टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे वो आपकी वेलोसिटी हो जाएगी, और उस वेलोसिटी से जो एक्सेलरेशन होगा या जो फोर्स होगी वो परपेंडिकुलर होगी। ये बात भी क्लियर है, आपको बता चुका हूं। यानी थीटा दोनों के बीच का कितना होगा, 90 डिग्री, ठीक है। यानी जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा या मैं ये बोलूं जो वेलोसिटी होगी और जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा उसके बीच में एंगल कितने का होगा, 90 डिग्री का। हमसे बोल रहा है वर्क, वर्क कितना होता है, वर्क होता है F S cos theta. Theta कितना है, 90 डिग्री। लेकिन देखो फोर्स, फोर्स कौन सा, सेंटर की तरफ लगने वाला force, that is centripetalforce, ये तो क्लियर है, ये centripetalforce हो जाएगा। एस मतलब ये डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस सर्कल में, तो इसके बीच में और इसके बीच में एंगल कितने का आ रहा है, 90 का, क्योंकि ये जो कोई ऑब्जेक्ट है जिसकी वेलोसिटी v है और ये जो डिस्टेंस कवर कर रहा है उसके बीच में हर कहीं पॉइंट से आप देख लो वो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या centripetalforce से 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो इस केस में थीटा कितना होगा 90, एफ और एस के बीच का एंगल कितना होगा 90, और कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है 0, तो इस सबका प्रोडक्ट कितना आ जाएगा 0, तो वर्क कितना हो जाएगा 0। यानी अगर एक आपको डायरेक्ट कॉन्सेप्ट याद रखना है कि अगर कोई बॉडी कांस्टेंट स्पीड से circularmotion में मूव करती है, दैट मींस उस सिस्टम का वर्क कितना होगा 0। तो इसलिए आपका ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है। तो क्योंकि ऑप्शन क्या है, no work is done on it, यहां कोई भी कार्य नहीं होगा। ये नोट करो, इसका मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि what happens to the centripetal acceleration of a revolving body if double the orbital speed v and half the angular velocity omega. ठीक है, कोई बॉडी circularmotion में मूव कर रही है, ठीक है, तो उसका जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के साथ मूव कर रही है, तो बोल रहा है कि उस बॉडी का ऑर्बिटल वेलोसिटी v क्या कर दिया जाए, डबल कर दिया जाए, और उसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा वो हाफ कर दी जाए। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option A, the centripetal acceleration remains unchanged, यानी जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वो अनचेंज रहेगा। Option B, the centripetal acceleration is half. Option C, the centripetal acceleration is double, और option D, the centripetal acceleration is quadrupled. ठीक है, तो अच्छा सवाल है। देखो क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि कोई बॉडी है और वो circularmotion में मूव कर रही है, और उस बॉडी के पास जब circularmotion में मूव कर रही है तो ऑब्वियसली बात है सेंटर की तरफ एक एक्सेलरेशन लग रहा होगा, जिसे हम बोलेंगे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। ठीक है, लेकिन सवाल के अंदर हमें दिया है कि जो बॉडी मूव कर रही है यहाँ, इस बॉडी की जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होगी v, वो बोल रहा है पहले b है लेकिन अब कितनी हो गई है, वो डबल होके कितना हो गया है 2v, पहले का कितना हो गया है 2v। बोल रहा है जब कोई बॉडी इस circularmotion में मूव कर रही है तो उसके पास एक एंगुलर वेलोसिटी होगी ओमेगा, पहले ओमेगा है लेकिन अब कितना हो जाता है, पहले का हाफ ओमेगा बाई टू। तो बोल रहा है कि जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जो एफ सी पहले था, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन सॉरी एसी, जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन पहले था, अब इस कंडीशन में जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा वो रिमेन्स अनचेंज रहेगा, आधा हो जाएगा, डबल हो जाएगा या क्वार्टरपल्ड हो जाएगा। क्लियर बात? तो देखो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एसी बराबर वी स्क्वायर अपॉन आर। ठीक है, मुझे v और ओमेगा की टर्म में फॉर्मूला लेके आना है, तो देखो v की जगह क्या पुट कर दो, आर ओमेगा, v बराबर आर ओमेगा होता है, यही तो होता है। तो देखो ये, ये आ जाएगा r square omega square upon r, r से आर खत्म, तो एसी बराबर कितना आ गया आर ओमेगा स्क्वायर।
अभी मेरा काम नहीं बना, मुझे क्या करना है, इस फॉर्मूले को v और ओमेगा की टर्म में कन्वर्ट करना है। तो एक काम करो, ये ओमेगा का स्क्वायर है, इसको r ओमेगा इंटू ओमेगा लिख सकता हूं, और देखो r ओमेगा की वैल्यू कितनी है, v, तो मैं क्या पुट कर दूं v, तो ये क्या आ जाएगा v ओमेगा। तो देखो मेरे पास मेरा काम बन गया, AC बराबर कितना आ गया, v इंटू ओमेगा। क्लियर। अब बोल रहा है कि ये तो पहले की कंडीशन है, अब बोल रहा है कि जो वेलोसिटी है उसको कितना कर दो, डबल, और ओमेगा को कितना कर दो, आधा कर दो, v को कितना कर दो, टू वी, ओमेगा को कितना कर दो, हाफ। तो अब बोल रहा है कि अब जो उसका जो centripetal acceleration है वो रिमेन्स अनचेंज रहेगा, डबल हो जाएगा, हाफ हो जाएगा या क्वार्टरपल्ड हो जाएगा। अब देखो आप दो से दो खत्म, तो कितना निकल के आ गया, v ओमेगा। अब आप इस वाले एक्सेलरेशन को देखो जिसे मैं ए डैश बोल रहा हूं, और आप इस एक्सेलरेशन को देखो, दोनों क्या है, सेम। इसका मतलब जो centripetal acceleration होगा वो रिमेन्स अनचेंज्ड होगा, इसलिए आपका ऑप्शन ए इज करेक्ट। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है a cyclist turn around a curve at 15 miles per hour, if he turns at double this speed the tendency to overturn is, यानी एक साइकिल चालक 15 मील प्रति घंटे की गति से घूमता है, यदि वह दोगुनी गति से मुड़ता है तो पलटने की प्रवृत्ति होगी। ऑप्शन ए दुगनी यानी डबल, ऑप्शन बी क्वार्टरपल्ड यानी चौगुनी, ऑप्शन सी हाफ और ऑप्शन डी अनचेंज्ड यानी अपरिवर्तित। ठीक, तो देखो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि एक कर्व है और इसके तरफ एक साइकिल सवार है, साइकिलिस्ट है, और साइकिलिस्ट, साइकिलिस्ट जो है उसकी जो स्पीड है वो है 15 माइल्स पर आवर। क्लियर। अब बोल रहा है अगर ये टर्न ले, अगर ये यू टर्न ले तो इसकी स्पीड जो है वो पहले के कंपैरिजन में डबल हो जाती है, दुगनी हो जाती है। यानी पहले मानो v थी तो v डैश कितना हो जाएगा, टू वी। ठीक, तो हमसे उसने बोला है कि जो पलटने की प्रवृत्ति होगी वो पहले के कंपैरिजन में अब दुगनी होगी या चार गुनी होगी या आधी होगी या अनचेंज्ड होगी, ये बात है। तो देखो ये जो साइकिल सवार है इस पर एक बाहर की तरफ फोर्स लग रहा होगा, centrifugalforce लग रहा होगा, ये बाहर की तरफ एक फोर्स लग रहा होगा, दैट इज centrifugalforce, और उसकी वैल्यू कितनी होगी, M B square by R. ये बात क्लियर है। और अंदर की तरफ एक फोर्स लग रहा होगा, दैट इज centripetalforce, और उसकी वैल्यू कितनी होगी, M B square by R. ठीक है, तो देखो एफ सी की वैल्यू कितनी आ गई यहां से, centripetalforce की M B square by R.
अब देखो आप, अब जब उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है टू बी, तो उस केस में एफ सी की वैल्यू कितनी होगी, एम वी डैश का square upon R, V dash की जगह कितना पुट कर देता हूं मैं टू बी, तो ये आ जाएगा टू बी का होल स्क्वायर अपॉन आर, और जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये आएगा M four V square upon R. ठीक है, अब एक काम करो, दोनों को डिवाइड करो, ये आ जाएगा F C upon F dash C बराबर एफ सी की वैल्यू कितनी है M V square upon R upon इसकी कितनी है M four V square upon R. ठीक, अब देखो आप एम से एम खत्म, आर से आर खत्म, वी स्क्वायर से वी स्क्वायर खत्म, तो फोर का अपॉन जाएगा ऊपर, ये आ गया फोर। तो आप देखो एफ सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर एफ डैश सी। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, क्वार्टरपल, चौगुना, ऑप्शन बी इज करेक्ट। ठीक है, ये नोट करो, इसका बाद मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि a body is moving in a circular path with acceleration a, if its velocity get double, find the ratio of acceleration after and before the change. यानी एक पिंड है और एक वृत्त पथ में गतिमान त्वरण ए के साथ घूम रहा है, यदि इसका वेग दोगुना हो जाता है तो परिवर्तन के पहले और बाद में त्वरण का अनुपात ज्ञात करें। रेशियो बताना है। Option A one ratio four, option B one ratio one और ऑप्शन सी टू रेशियो वन और ऑप्शन डी फोर रेशियो वन। ठीक, तो देखो सवाल हमसे बोल रहा है कि एक बॉडी है और वो बॉडी circularmotion में मूव कर रही है विद एक्सेलरेशन ए। ठीक, और बोल रहा है पहले इसकी वेलोसिटी जो है वो बी है और बाद में इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है टू बी। ये सर्कल है और ए एक्सेलरेशन के साथ यहाँ बॉडी मूव कर रही है। ठीक, तो बोल रहा है पहले तो वेलोसिटी v है लेकिन बाद में कितनी हो जाती है वेलोसिटी टू बी। ठीक है, तो पहले v है और बाद में v डैश को मैं क्या बोल देता हूं टू बी। क्लियर। तो हमसे क्या निकलवा रहा है, हमसे निकलवा रहा है कि find the ratio of acceleration after and before. मान के चलो पहले जो एक्सेलरेशन है वो ए वन है और बाद का एक्सेलरेशन क्या है ए टू। ठीक, तो हमसे निकलवा रहा है A two upon A one, यानी बाद का एक्सेलरेशन अपॉन पहला एक्सेलरेशन, दोनों का रेशियो ये निकलवा रहा है हमसे A two upon A one. Clear. तो देखो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा यहाँ, V square upon R, centre की तरफ एक्सेलरेशन लगेगा दैट इज centripetal acceleration, और उसकी वैल्यू कितनी होगी वी स्क्वायर अपॉन आर, और इसको मैं बोल रहा हूं फर्स्ट।
तब वेलोसिटी क्या है, v, इक्वेशन नंबर वन। बाद में जो एक्सेलरेशन होता है उस केस में जो वेलोसिटी है वो b डैश है, और b डैश की वैल्यू कितनी दे रखी है, टू बी, तो मान के चलो वो हो जाएगा टू बी का स्क्वायर अपॉन आर, और टू बी का मतलब इतना हो गया फोर बी का स्क्वायर अपॉन आर। क्लियर। अब आप देखो ए टू की वैल्यू पुट कर दो, four B square upon R upon V square upon R, R से आर कैंसिल, वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कैंसिल, बचा क्या, फोर रेशियो वन। ठीक, तो आपका option D is correct, four ratio one. ये नोट करो, इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट कराता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है two particles of equal masses are rotating in a circular path of radius R one and R two respectively. What will be the ratio of their centripetal force? Option A R two upon R one, option B R two upon R one का होल स्क्वायर, और option C root R two upon R one, और option D R one one R one upon R two. ठीक, तो हमसे सिंपल उसने बोला है कि दो पार्टिकल हैं और दोनों का मास जो है वो सेम है, इक्वल मास है, और दोनों की जो रेडियस है एक आर वन है सर्कुलर पाथ की और एक की रेडियस क्या है आर टू। ठीक है, तो centripetalforce का रेशियो पूछ रहा है। सिंपल देखो, एक सर्कल है, इसमें एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास एम है और उसकी रेडियस क्या है आर वन, इस पाथ के अंदर वो मूव कर रहा है। एक दूसरा सर्कल है, एक ऑब्जेक्ट है, उसका भी मास एम है क्योंकि दोनों का मास इक्वल दे रहा है और इसकी रेडियस क्या है आर टू। क्लियर। तो हमसे centripetalforce का रेशियो पूछ रहा है। यहां जो centripetalforce होगा उसको मान लो मैं एफ वन बोल देता हूं और यहां जो होगा वो एफ टू होगा, तो एफ वन बटे एफ टू हमें निकालना है। क्लियर। कब दोनों का देखो मास क्या है एम इक्वल, रेडियस क्या है दोनों की आर वन और आर टू, सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं दैट इज वी। तो centripetalforce का फॉर्मूला कितना होता है M B square upon R. ठीक है, अगर आप ऑप्शन के अंदर देखेंगे तो रेडियस के साथ रेशियो दे रखा है, तो फोर्स का रेडियस के साथ क्या रेशियो है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का वन अपॉन आर। क्लियर। तो आप सिंपल देखो, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं F one F one one upon F two बराबर R two upon R one. Clear. तो I think option A is correct, R two upon R one. ये नोट करो, फिर इसके बाद आपको नेक्स्ट कराता हूं।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक कार 500 मीटर त्रिज्या के मोड़ पर 30 मीटर प्रति सेकंड की चाल से मुड़ रही है, यानी a car is turning at the speed of 30 metre per second at the turn of radius 500 metre, ठीक है। Its speed is increasing at the rate of 2 metre per second, यानी इसकी जो चाल है वो 2 मीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही है, तो इसका त्वरण होगा acceleration. Option A 1.8 metre per second square, option B 2.7 metre per second square, option C 2.3 metre per second square, option D 0.9 metre per second square. देखो सवाल के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है वो देखो आप। सवाल के अंदर डाटा गिवन है कि आपको जो रेडियस है वो आपको दे रखा है उसका 500 मीटर, क्लियर, और इस गाड़ी की जो स्पीड है वो दे रखी है आपको 30 मीटर पर सेकंड, ये भी बात क्लियर है। यहां समझने वाला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो ये है कि जो स्पीड है ना वो इंक्रीज हो रही है। बहुत इंपॉर्टेंट बात, उसने क्वेश्चन में बोला है कि इसकी चाल 2 मीटर पर सेकंड की दर से बढ़ रही है। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, यहां टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जनरेट हो रहा है। जो स्पीड बढ़ रही है ना 2 मीटर पर सेकंड से, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि वहां एक्सेलरेशन कौन सा जनरेट हो रहा है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। अगर आप ध्यान से लाइन को पढ़ोगे, सेंटेंस को, तो उसने दे रखा है कि its speed is increasing at the rate of 2 metre per second, ठीक है ना, ये बात क्लियर है। तो यहां जो एक्सेलरेशन जनरेट होगा वो कौन सा है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, और वो कितना, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब हमें सवाल के अंदर क्या निकलवा रहा है, हमें सवाल के अंदर निकलवा रहा है इसका एक्सेलरेशन क्या होगा सिस्टम का, यानी टोटल एक्सेलरेशन पूछ रहा है वो हमसे कि टोटल एक्सेलरेशन कितना होगा, यानी वो हमें निकालना है एक्सेलरेशन। कैसे निकालूंगा मैं टोटल एक्सेलरेशन? नेट एक्सेलरेशन निकालने का एक तरीका मैंने आपको सिखाया था कि रूट अंडर रूट एसी का स्क्वायर प्लस एटी का स्क्वायर, क्लियर है, ये आपको मैंने सिखाया था टोटल एक्सेलरेशन निकालने का। एसी बोले तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, लेकिन सवाल के अंदर मुझे एटी तो दे रखा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, लेकिन मुझे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन यहां कैलकुलेट करना है, क्लियर है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब देखो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन मुझे निकालना पड़ेगा, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, और वी की वैल्यू कितनी है, 30 का स्क्वायर यानी 30 इंटू 30, और आर कितना है 500, क्लियर। तो देखो 0 से 0 खत्म, ये आ गया nine by five, that is 1.8 metre per second square.
ये आ गया आपका centripetal acceleration. अब आप centripetal acceleration की जगह वैल्यू पुट कर दो, 1.8 का होल स्क्वायर प्लस 80 कितना है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और 2 का होल स्क्वायर, क्लियर, ये आ गया रूट में। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये नियरली वैल्यू आएगी 2.3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो आपका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन सी इज करेक्ट। एक बार दोबारा मेरी बात सुनो, वो जो उसने स्पीड दे रखी है ना कि जो इंक्रीज हो रही है 2 मीटर पर सेकंड से, अब आप देखो कोई सिंपल देखो, ये इसके अंदर कोई ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है ऐसे समझो। अब जिसकी जो स्पीड बढ़ रही है ये कौन सी स्पीड है, बाहर की आउटवर्ड, यानी एक्सेलरेशन कौन सा, बाहरी, दैट इज टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। बात समझ में आ रही है ना? तो यही चीज बहुत इंपॉर्टेंट थी जो ये लाइन आपको समझनी थी, ठीक। ये नोट करो, इसके बाद फिर मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, when the road is dry on a circular turn the maximum speed of the car is 10 meter per second safe, friction coefficient is half, when the road get wet then the maximum safe speed will be on the road. यानी एक वृत्ताकार मोड़ पर एक सड़क सूखी होने पर कार की अधिकतम चाल 10 मीटर पर सेकंड सुरक्षित है। जो उसकी सेफ स्पीड दे रखी है वो है 10 मीटर पर सेकंड। सड़क के भीग जाने पर घर्षण गुणांक आधा रह जाता है, ठीक है। तो हमसे बोल रहा है तब भीगी सड़क पर अधिकतम सुरक्षित चाल होगी। Option A 10 metre per second, option B five root two metre per second और option C ten root two metre per second और option D 6 metre per second. ठीक है, तो देखो सवाल के अंदर हमसे बोल रहा है कि जब सड़क सूखी है उस टाइम उसकी जो सेफ स्पीड है उसको बोल रहा हूं मैं we one, और वो हमें कितनी दे रखी है, वो हमें दे रखी है 10 metre per second, I think it is 10 metre per second, ठीक है। तो वो हमें गिवन है 10 मीटर पर सेकेंड, और इस टाइम जो फ्रिक्शन है रोड का वो दे रखा है म्यू वन, जब रोड क्या है सूखा हुआ है उस टाइम की कंडीशन है। बोल रहा है बारिश हो गई तो उस टाइम अब जो फ्रिक्शन है म्यू टू, पहले वाले का क्या हो जाता है आधा, म्यू वन बाई टू। अब उसकी जो स्पीड है we to अब कितनी होगी ये हमें निकालना है, ठीक। तो देखो मैंने आपको एक रिलेशन बताया था, म्यू एस बराबर V square upon R G, ये वाला।
ठीक है, स्टैटिक फ्रिक्शन का केस है, म्यू एस बराबर V square upon R G. तो यहाँ से मैंने निकाला था वी बराबर root mu S R G safe speed, ठीक है, फॉर्मूला निकालना आपको मैंने बताया था। अब देखो जब फ्रिक्शन ज्यादा होगा, जब रोड साफ है, ठीक है, जब फ्रिक्शन ज्यादा होगा तो स्पीड आप ज्यादा रखोगे, लेकिन जब बारिश पड़ गई तो फ्रिक्शन क्या हो गया, कम, तो आप गाड़ी की स्पीड भी क्या रखोगे, टर्न पर कम रखोगे। ये बात तो क्लियर है। इसका मतलब फ्रिक्शन किस पर डिपेंड कर रहा है, स्पीड पर, यानी स्पीड किस पर डिपेंड कर रही है, फ्रिक्शन पर। तो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि v square directly proportional mu S, clear. और इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं वी वन बट्टे वी टू बराबर म्यू एस, और म्यू एस को मैं ऐसे लिख सकता हूं म्यू वन बट्टे म्यू टू, क्लियर। अब देखो ये रूट में आ जाएगा क्योंकि वी स्क्वायर है तो रूट में हो जाएगा, वी वन बट्टे वी टू बराबर रूट म्यू वन बट्टे म्यू टू, क्लियर। अब देखो हमसे क्या निकलवा रहा है, वी टू निकलवा रहा है, तो यहां से निकाल दो आप, वी टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगा वी टू बराबर V one root U two up mu two upon mu one, clear. अब देखो वी वन की वैल्यू कितनी दे रखी है, टेन, तो यहाँ टेन पुट कर दो, ten root second coefficient of friction कितना दे रखा है, म्यू वन बाई टू, तो ये mu one by two upon mu one, और देखो म्यू वन से म्यू वन खत्म, तो अंदर क्या बचा, ten root one by two, clear. अब इसको सॉल्व कर लो, टेन को अगर मैं अंदर लेके जाऊंगा तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड, और हंड्रेड बाई टू कितना हो जाएगा, फिफ्टी, तो ये कितना आ जाएगा अंदर निकल के, रूट फिफ्टी। और जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये निकल के आएगा five root two metre per second, clear. तो आपका जो अब जब रोड गीला हो गया उस टाइम उसकी जो स्पीड रहेगी वो कितनी रहेगी, five root two metre per second. अब ध्यान से देखो, पहले जब रोड सूखा हुआ था तब उस टाइम स्पीड कितनी थी, टेन मीटर पर सेकेंड, और अब कितनी रहेगी, five root two metre per second. यानी स्पीड गीला होने पर क्या करनी पड़ेगी हमें, कम। और आप देख सकते हैं स्पीड पहले के कंपैरिजन में क्या हुई है, कम। ठीक, ये नोट करो। इसके बाद फिर मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि the radius of road turn on the national route is capital R, the road width is small b, the outer edge of the road is raised from the inner edge to pass the car safely which is passing with the velocity of b, what is the value of h? यानी राष्ट्र मार्ग पर सड़क के मोड़ की त्रिज्या कैपिटल आर है, सड़क की चौड़ाई स्मॉल बी है, इस पर वी वेग से कार को सुरक्षित गुजरने के लिए सड़क के बाहरी किनारों को आंतरिक किनारे से एच उठाया जाता है, तो एच का मान होगा option A V square small B upon R G, option B B upon R G B, option C V square R upon G और option D V square B upon R. ठीक है, तो देखो ये बोल रहा है कि ये आपके पास एक राजमार्ग रोड है, ये वाला, ठीक, ये रोड है, और जिसकी जो विड्थ है वो कितनी दे रखी है, बी। क्लियर। बोल रहा है इसको एच हाइट से उठा दिया जाता है, ठीक है, क्या कर दिया जाता है, इसको थोड़ा उठा दिया जाता है इस तरीके से। क्लियर, तो इसको उठा दिया जाता है इस तरीके से। तो इसकी जो उठाया है इसको हमने थीटा एंगल से ऊपर की तरफ जो हमने इसको उठाया है, तो ये आपकी क्या होगी, हाइट एच। एच हाइट से हमने इसको उठा दिया है ऊपर की तरफ इस तरीके से, ये आ गया आपका एंगल थीटा। ठीक है, तो यहां से आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चीज क्लियर करनी है। तो आप देखो यहां से जो एंगल निकालोगे आप, angle of banking, tan theta बराबर V square upon R G. ठीक है, अब आप देखोगे कि ऑप्शन के अंदर विड्थ बी और हाइट एच का भी रिलेशन दे रखा है। तो आप एक काम करो, यहां से आप टेन थीटा की वैल्यू निकालोगे तो क्या आ जाएगा, एच अपॉन बी। ठीक है, H upon B perpendicular upon base, तो यहां कंपेयर कर दो इसको, ये आ जाएगा एच अपॉन बी बराबर V square upon R G. आपसे एच निकलवा रहा है, एच कितना आ जाएगा, एच निकालोगे तो ये आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, V square B upon R G. ठीक, तो आपका जो ऑप्शन है वो ए इज करेक्ट. क्लियर. ठीक है, इस वीडियो में आपको मैं इतना ही कराऊंगा क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको लॉट्स ऑफ क्वेश्चन, ठीक है, आपको चारों पार्ट के अंदर कवर कर चुका हूं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी मैंने कवर किए हैं। तो आप circularmotion के जब आप इन क्वेश्चन को देख रहे होगे तो सबसे पहला एक काम याद जरूर रखना, सबसे पहले आप क्वेश्चंस करने से पहले सबसे पहले आप circularmotion के चारों के चारों पार्ट को जरूर देखना। ठीक है, तो आज हमारे यहाँ circularmotion होता है फिनिश। इसके बाद मैं आपको जो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करूंगा वो होगा फ्रिक्शन यानी घर्षण। ठीक है, तब तक वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।